नमस्कार साथियों, Newsclick में हम आपका स्वागत करते हैं। सोचिए कि वो चिट्ठी जिसे आपके सिवा किसी को नहीं पढ़ना था, अगर कोई दूसरा पढ़ ले तो क्या होगा। इसी को कहते हैं कि आपकी निजता का उल्लंघन किया गया है। इंडियन टेलीकम्युनिकेशन बिल आया है, उसका ड्राफ्ट आया है और उसके बारे में एक बहुत ही विस्तृत लेख प्रबीर पुरकायस्थ ने Newsclick पे लिखा है, जिसका शीर्षक है draft telecom bill surveillance paradise and gift to telecom monopolies. और इसमें बताते हैं कि किस तरह से ये बिल निजता के अधिकार पर बहुत अधिक हमला करता है। तो चलिए इस पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ हैं प्रबीर पुरकायस्थ। तो आपसे पहला सवाल ये होगा, तो थोड़ा आम लोगों को बताइए कि जो टेलीकम्युनिकेशन की दुनिया है ये Privacy से जुड़ती कैसे है, क्या मतलब होता है टेलीकम्युनिकेशन और Privacy क्या से आ जाता है उसमें?
पर आप जो पहला जिक्र जो आपने किया है कि पत्र जब लिखते हैं, पत्र जाती कैसे?
हाँ
पोस्टल सर्विसेज के ज़रिए।
बिल्कुल,
तो एक पोस्टल सर्विसेज का काम है कि आपका पत्र दूसरों को हाथ पे पहुंचाना। उसी तरह जब आप दूसरे से बात करते हैं, ये तो दूसरों को कुछ मैसेज भेजते हैं, वीडियो भेजते हैं, तो वो टेलीकम्युनिकेशंस के दुन, जो दुनिया है उसके द्वारा वो जाता है। तो टेलीकम्युनिकेशंस तार से भी हो सकती है, आज के ज़माने में बेतार से भी हो सकती है। तो इसीलिए दोनों तरह से टेलीकम्युनिकेशन सर्विसेज क्या है ये हमें सोचने की ज़रूरत है। टेलीकम्युनिकेशन सर्विसेज जो हिंदी शब्द है उसके लिए सही है, दूरसंचार, ठीक है।
हाँ बिल्कुल।
दूर आप, हम और आप दूर रह सकते हैं, पर एक दूसरे के साथ हम कम्युनिकेट कर सकते हैं, बातचीत कर सकते हैं, चीज़ें भेज सकते हैं, वीडियो भेज सकते हैं। तो ये जो है दूरसंचार के माध्यम से होता है। तो जो सेवाएं दूरसंचार के माध्यम से होता है उसी को हम टेलीकम्युनिकेशन सर्विसेज कहेंगे।
हम्म। अब आते हैं बिल पे। आप केवल इसके लेखक नहीं हैं, आपके लेख से पता चलता है कि आपने बहुत ही प्रभावी भूमिका इस निभाई है। तो आप थोड़ा ये बताइए कि अहम बिंदु जो आपको लगता है कि इस बिल में जिस पे विरोध है, नाराजगी, वो क्या-क्या है?
देखिए, इस पे तीन प्रकार के चीज़ें हमको इस पे देखनी पड़ेगी। एक तो है कि टेल दूरसंचार सेवा क्या है और इस दूरसंचार के सेवा के इस्तेमाल करके अगर और सर्विसेज दी जाएगी तो वो क्या दूरसंचार की अंतर्गत आ जाता है या कि दूसरा सर्विस बाहर रहता। मसलन मान लीजिए आप चिट्ठी लिखते हैं डॉक्टर को, डॉक्टर आपको चिट्ठी के जवाब में आपका आपको बताता है क्या क्या आपको करना चाहिए, नहीं करना चाहिए। डॉक्टर के एक रूप से कंसल्टेशन आप कर रहे हैं पर पत्र के माध्यम से, तो ये क्या पोस्टल सर्विसेज हो जाएगा या ये पोस्टल सर्विसेज और मेडिकल सर्विसेज जो दिया गया है पत्र के माध्यम, ये अलग रहेगी।
बिल्कुल।
तो यहाँ पर जो एक मुख्य सवाल आता है कि यहाँ पर टेलीकम्युनिकेशन सर्विसेज के ज़रिए जितने और सर्विसेज दी जा रही है उनको संज्ञा दिया जा रहा है ओवर द टॉप सर्विस. ये प्रश्न चिन्ह पहले भी आया था, तो आपने जिक्र किया था कि हमारा क्या भूमिका उस पर रहा कि पहले सात आठ साल पहले ये टेलीकम्युनिकेशन जो हमारे टी आर ए आई है, टेलीकॉम रेगुलेटरी अथॉरिटी, उन्होंने पॉलिसी लेवल पे ये पूछा था ओ टी टी सर्विसेज जो है ये सबको हमें नियंत्रित करने की करना चाहते, नियंत्रित करने की ज़रूरत है, है या नहीं ये सवाल था, और क्यों है उनके लिए उन्होंने एक पूरा पेपर निकाला था जिस पे हमने उसमें डिटेल्स हमारी प्रतिक्रिया दी थी, काफ़ी लंबा प्रतिक्रिया थी उसमें।
हम्म।
पर मुख्य बात यही थी कि दुनिया में टेलीकम्युनिकेशन सर्विसेज अभी भी ये तो आपका वॉइस सर्विस, ये तो डेटा सर्विस होती है। वॉइस के ज़रिए क्या करते हैं, डेटा भेज के आप क्या करते हैं, वो टेलीकॉम के अंतर्गत नहीं आता। उसको ओवर द टॉप सर्विसेज कह के अगर आप टेलीकॉम के अंदर कर देंगे तो इसका मतलब है जितने सारे सर्विसेज है, चाहे वो अमेज़ॉन बेचना खरीदने का काम करे, आपका नेटफ्लिक्स आपके घर आए ना आए, इस हर चीज़ को तब ओवर द टॉप सर्विस कह के डॉक्टर अगर आपके पास कुछ सेवाएं दे रहे हैं, जिसको कहते हैं कि कंसल्टेशन करते हैं ऐप के ज़रिए, अस्पताल आजकल बड़े खुलेआम बड़े पैमाने पे कर रहे हैं, तो वो क्या सब ओवर द टॉप सर्विसेज मानी जाएगी?
हम्म। बिल्कुल। हम्म। हम्म।
और अगर ये मानी जाएगी तो इसका मतलब है क्या टेलीकॉम हर चीज़ में हमारी दखलंदाजी करेगी। और इसका मतलब ये भी होगा कि जो टेलीकॉम कंपनी है उसकी सब ओवर द टॉप सर्विसेज के नाम पे उन पर भी वो कंपनियां भी अपने टैक्स लगा सकती है।
हम्म।
तो टेलीकॉम को इस इतना बड़ा रूप देना जाकि हर इकोनॉमिक्स क्षेत्र में वो अपना हस्तक्षेप कर पाए, ये मैं कहूँगा टेलीकम्युनिकेशन डिपार्टमेंट की एक बहुत बड़ा ओवररीच है।
एक्टिविटी, हाँ। हम्म।
टेलीकॉम रेगुलेटरी अथॉरिटी ने उस वक्त किया, कोशिश किया था एक कंसल्टेशन पेपर के ज़रिए, हमने यही उस वक्त जो विरोध उस वक्त भी किया था, अभी भी मेरे लेख में वो हमने जिक्र किया है उसका।
हम्म। बिल्कुल।
तो उस वक्त टेलीकॉम रेगुलेटरी अथॉरिटी ने कहा कि इसको हम आगे और नहीं बढ़ाएंगे, हम समझते हैं कि इसको इसी वक्त ख़त्म कर देंगे, इस बहस को और नहीं बढ़ाएंगे। पर आश्चर्य की बात है, सात साल बाद, आठ साल बाद टेलीकॉम डिपार्टमेंट अब ये कह के फिर मैदान पे उतरी है कि हर सर्विस को दुनिया में अगर हमारे तार बेतार से जाता है, दूर संचार से जाता है, तो उसको ओवर द टॉप सर्विस करके वो टेलीकॉम डिपार्टमेंट भारतवर्ष की वो उसको रेगुलेट करेगी और उस पर लाइसेंसिंग होगा, सबको लाइसेंस लेना पड़ेगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
वगैरह वगैरह वगैरह।
हम्म।
तो हमारा है कहना कि मेडिकल सर्विसेज मेडिकल सर्विस होता है, वो तार के या बेतार के माध्यम से आ रहा है, उससे वो टेलीकॉम सर्विस नहीं बन जाता।
बिल्कुल।
इसी तरह जितने और सर्विसेज है उनकी दूसरे डिपार्टमेंट है भारत सरकार के पास, उसको उसी तरह नियंत्रित करें।
हम्म।
एक ओवर द टॉप अंग्रेजी शब्द इस्तेमाल करके, अंग्रेजी की तीन शब्द इस्तेमाल करके उसको इस दायरे में, टेलीकॉम के दायरे के, के अंदर लाना, इसका मकसद जो है एक तो टेलीकॉम डिपार्टमेंट की ओवररीच और दूसरा इसको सबको जो आप कहेंगे नियंत्रित करेंगे तो उसके साथ साथ कहेंगे नियंत्रित करने के लिए आपको खोल देना पड़ेगा आप क्या कर रहे हैं।
<laughs> हम्म। हम्म।
तो उसमें जो आपने निजता की बात की, वो तब वो बात आती है कि Surveillance जो भी सरकार का एक बहुत बड़ा लक्ष्य लगता है इस वक्त है कि हम क्या करते हैं नहीं करते हैं, उसके ऊपर निगरानी रखने की, और इसके लिए Surveillance कैपेबिलिटी सरकार की बढ़ाना, वो पुट्टुस्वामी सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट थी निजता की कि हमारी कुछ चीज़ें हमारी निजी चीज़ है, इस पे अगर सरकार हस्तक्षेप करेगी तो हमारा एक फंडामेंटल राइट का उल्लंघन होगा और उसको करने के लिए कुछ प्रोसीजर होना चाहिए और सरकार को प्रोसीजर पुट्टुस्वामी के जजमेंट के बाद बनाने की ज़रूरत थी।
बिल्कुल। हम्म। हम्म। बिल्कुल। हम्म। हम्म। हम्म।
जो एक बिल तक आया था उसमें श्री कृष्णा कमे एक कमेटी बनी थी, काफ़ी चर्चा हुई, सबने हम लोगों ने अपने बातें रखी उसमें।
हम्म। कमेटी।
इसके बाद जब बिल पार्लियामेंट पे गया तब वो वापस ली गई है और फिर हम वही ज़ीरो पे हैं जब पुट्टुस्वामी जजमेंट के वक्त पे आया था कि इसको सरकार का जिम्मेदारी है इसको एक लीगल रूप देना, वो ना होके अब एक ओवररीच की तरह कि हमारे पास क्या निजता क्या रूल्स है वो अभी तक बना नहीं है।
हम्म। हम्म।
अब Surveillance की रूल्स आ रहे हैं इस ओवर द टॉप सर्विसेज को लाइसेंस करने के साथ साथ उसको खोलने के लिए, उसका एनक्रिप्शन होगा नहीं होगा, एनक्रिप्शन अगर होगा, एनक्रिप्टेड कम्युनिकेशन होगा, उसको भी एक्सेस सरकार को देना पड़ेगा वगैरह वगैरह। इन सब दरवाजे खोली जा रही है। उसके साथ साथ और जो चिंताजनक बात है, टेलीकॉम रेगुलेटरी अथॉरिटी और टीडी सैट जो कि और रेगुलेटरी स्ट्रक्चर जिसका बना था, इनको करीब करीब नज़रअंदाज या तो नकार दिया गया है।
हम्म।
इस बिल के दौरान कहा गया है T R I, T R A I वही करेगा जो टेलीकॉम डिपार्टमेंट उसको करने के लिए कहेगा।
कहेगा।
हालांकि वो एक अलग रेगुलेटरी स्ट्रक्चर है, एक एक्ट के, पार्लियामेंट के एक एक्ट के दर, दरमियान वो बनाया गया था।
हम्म।
तो लगता है दोनों तरफ ओवररीच है हमारी निजता पर, और दूसरी बात है रेगुलेटरी स्ट्रक्चर्स पर, और उसके साथ साथ फ़ायदा सरकार के अलावा किसका होगा वो भी देखने की ज़रूरत है।
हम्म। अथॉरिटी। हम्म। हाँ, हम आते हैं उस बात पे, लेकिन थोड़ा सा एक बार, क्योंकि आपने निजता के पे बात की और आपने लिखा भी है थोड़ा सा बताइए कि आपने बहुत अच्छे तरीके से लिखा कि वो प्रोपोर्शनेट होना चाहिए, उसका मकसद क्या होना चाहिए। अक्सर हाँ क्या होता है कि लोग पूछते हैं कि भाई मान लीजिए बच्चा चोरी हो रहा है और अगर डेटा मिल रहा है सरकार को तब तो अच्छी बात है ना, तब तो ये ठीक है, सरकार Surveillance कर पा रही है। तो थोड़ा इसको बताइए, थोड़ा क्लियर करते हुए कि हम अगले चीज़ पे चले जाएं।
देखिए, ऐसा है कि हर चीज़ खुलना चाहिए, नहीं खुलना चाहिए, इसीलिए पुट्टुस्वामी की जजमेंट है कि फंडामेंटल राइट का मतलब हमारी Privacy फंडामेंटल राइट है, जिस तरह राइट टू लाइफ है।
हम्म।
इसका मतलब नहीं राइट टू लाइफ है इसीलिए आप किसी का खून कर दिया, जान ले लिया तो आपको बंद नहीं किया जाएगा, ये तो आपको फांसी पर नहीं लटकाया जाएगा। तो ये राइट लिमिटेशंस होती है हर राइट की, पर कानून के मुताबिक होती है।
हाँ। हम्म। बिल्कुल।
गैर कानूनी तरीके से आप किसी का जिंदा आप जान नहीं ले सकते। तो सरकार के पास राइट है जान लेने की भी, इसीलिए तो फांसी दी जाती है लोगों को। तो फांसी देने के लिए कानून है कि कैसे आप ये कर सकते हो। उसी तरह पुट्टुस्वामी का जजमेंट वही था कि Privacy ज़रूरत पड़े तो Privacy का ज़रूर उल्लंघन हो सकता है, पर उसका उल्लंघन करने के लिए एक लीगल ढांचा होना चाहिए और वो तब देखना चाहिए कि उस कौन कर रहा है, किस वजह से कर रहा है, उसकी ज़रूरत क्या इतनी है कि उल्लंघन किया जाए इस अधिकार को।
हम्म। बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल।
तो ये हर चीज़ उसी तरह जैसे आपको जेल में बंद करने के लिए, ये तो आपको फांसी चढ़ाने के लिए सरकार को करनी पड़ती है, उसी तरह यहाँ भी Privacy फंडामेंटल राइट है, पर उसको उल्लंघन करने के लिए एक ढांचा होना चाहिए।
हम्म। हम्म।
इसी का जिक्र पुट्टुस्वामी जजमेंट में है। इसीलिए आप जो शब्द इस्तेमाल कर ले प्रोपोर्शनेट होना चाहिए फलाना, उसी लिए टेस्ट ले डाउन किया है, बताया कि इसके ज़रिए होना चाहिए, और वही टेस्ट को कार्यान्वित करने के लिए, एक्टिवेट करने के लिए पार्लियामेंट की कानून ज़रूरत था, जिसको विड्रॉ विड्रॉ कर दिया।
हम्म हम्म। हाँ। बिल्कुल। हम्म। ये बहुत महत्वपूर्ण होता है कि लोग समझ जाएं, जिस तरह से आपने बताया कि किस मकसद वगैरह। अब आते हैं उस बात पे कि असर क्या पड़ेगा जो आप बता रहे थे। क्या गवर्नमेंट ने Surveillance के लिए किया है या कोई और भी मकसद है?
देखिए, मकसद तो तीन मकसद दिखाई पड़ता है।
बिल्कुल।
एक मकसद तो साफ है कि Surveillance का ढांचा बढ़ाने के लिए सरकार के पास Surveillance की बहुत सारे औजार है, इस्तेमाल भी हो रही है। मैं पेगासस की बात नहीं कर रहा हूँ वो, क्योंकि वो तो एक्चुअली Surveillance नहीं था, एक हिसाब से वो हैकिंग था, जो कि कानूनन सरकार भी नहीं कर सकती, ऐसा कोई रूल नहीं है जिसके ज़रिए वो कर सकती है। तो इसको मैं इसीलिए बात नहीं करना चाहता हूँ उसका, उसको Surveillance ना समझे।
बिल्कुल।
Surveillance है कि आपको जैसे टेलीफोन टैपिंग करने का अधिकार सरकार का है, उसके लिए कानून में लिखा है किसके पास क्या पावर है, उसके ज़रिए ये होना कर सकते हैं। इस तरह से इंटरनेट के एक्सेस भी सरकार इंटरनेट कंपनियों से ले सकती है, डिपेंड करेगा कि क्या आधार, किसका आधार क्या है और उसका कौन इसका दस्तखत कर सकता है। तो ये सब पावर्स उनके पास हैं। तो सवाल ये है कि ये पावर्स अभी तक एनक्रिप्शन, एनक्रिप्टेड सर्विसेज की बैन करने की क्षमता नहीं है और एनक्रिप्टेड सर्विसेज अगर है तो अभी भी उसको, उस पर एक्सेस देना सरकार को बोलना पड़े, कंपनियों का एक्सेस दे। पर कुछ एनक्रिप्शन सर्विसेज ऐसा है कि उसको आप दे सकते हैं कौन किसको भेज रहा है, वो उसके अलावा जो कंपनी सर्विस दे रही है उसके आधार आधार भी नहीं है, उसके पास भी औजार नहीं है क्या एनक्रिप्शन करके गया है बताने का। तो ये इस सर्विसेज क्या बैन कर दिया जाए, तो ये करने की अधिकार सरकार मेरे ख्याल से लेना चाहती है कि एनक्रिप्टेड सर्विसेज आप हम कोई भी सीक्रेट चीज़ बातचीत नहीं कर सकते, अगर मिलेंगे पार्क में तो शायद कर सकते हैं, <laughs> पर और कहीं शायद नहीं कर पाएंगे।
हाँ।
इस तरह की चीज़ें शायद सरकार चाहती है।
हम्म।
तो एक तो ये इसका पहलू है कि Surveillance पावर्स को लगता है काफ़ी मजबूत करना चाहती है, ताकि जो बिग ब्रदर कहते हैं तो उसकी एक सरकार बिग ब्रदर बन जाएगी, हर चीज़ पे निगरानी रखना, देख, देखना संभव है।
बिल्कुल। हम्म। निगरानी है।
और उसका नतीजा, राजनीतिक नतीजा क्या है, कौन किस पार्टी में क्या बातचीत हो रही है, क्या दूसरे लोगों के साथ मिलके सरकार बना रही है और किसी पार्टी से मिलके, इन सब चीज़ों की खबर उनके पास होगी।
हम्म। बिल्कुल।
और ऐसी चीज़ें जानते ही हैं आज की तारीख पे राजनीतिक रूप में इसका आ, असर क्या पड़ रहा है।
बहुत बड़ा हम।
तो एक तो ये सब चीज़ें हैं। दूसरी बात है कि आपने जो कहा ओवर द टॉप सर्विसेज पे सरकार का फ़ायदा तो ठीक है, समझ में आ गया कि कुछ सर्विसेज वो चाहते हैं, कुछ सर्विसेज नहीं चाहते हैं, तो वो उनके लिए संभव हो जाएगा।
हम्म। बिल्कुल।
पर फ़ायदा किसका होगा? फ़ायदा होगा बड़े पूंजीपति, जो जैसे टेलीकॉम कंपनी है, मान लीजिए तीन टेलीकॉम कंपनी इस वक्त हमारे सामने है।
हम्म। हम्म।
एक तो है आपका JIO, ठीक है, सबसे बड़ा रिलायंस हुआ JIO.
हाँ, रिलायंस। हम्म।
दूसरा है आपका वोडाफोन, या जो आपका वोडाफोन आइडियाज़ मिल के जो है बिरला साहब वहाँ पे है, और जो आपने कहा Airtel मित्तल साहब जहाँ हैं।
बिल्कुल। Airtel. हाँ, ठीक है, हाँ, हाँ। हम्म, ठीक। हम्म।
तो ये तो तीन बड़े कंपनियां हैं जो हमको इंटरनेट और टेलीफोन सर्विसेज देता है, मुहैया कराता है।
मुहैया कराते हैं।
और आजकल जानते हैं वायरलेस ही ज़्यादा चलता है, तो ये सर्विसेज हमारे सामने है।
बिल्कुल। हम्म।
करीब करीब बी एस एन एल को पुअर फोर्थ पोजीशन में डाल दिया गया <laughs> और उसके पास इस वक्त लाइसेंस भी नहीं है फोर जी थ्री जी इन सब चीज़ों का, तो करीब करीब उनको एकदम माइनस कर दिया गया।
हाँ। बिल्कुल।
उस उस बीच पे उसके बारे में मैं आज नहीं बताना चाहूँगा।
हाँ।
ओवर द टॉप सर्विसेज करने का मतलब इनकी पावर बहुत बढ़ जाएगी, क्योंकि इनके ज़रिए आप आ रहे हैं, वो बोलेंगे हमारे सर्विसेज जो है इसके लिए हमें ये कट चाहिए, ये होना चाहिए, कोई भी हमारे ऊपर से जाएगा तो उसका रिलेशनशिप टेलीकॉम कंपनियों से क्या होगा, ये एक निर्धारित करना ज़रूरी हो जाएगा तब, क्योंकि पहले ये था कि डेटा के अंदर क्या जा रहा है आ रहा है उससे टेलीकॉम कंपनी की कोई संबंध नहीं है।
हम्म। हम्म। नहीं होता।
इससे उनको over the top telecom service बना के इनकी पावर बढ़ा दी जाएगी। तो एक तो ये बात रहती है। और दूसरी तीसरी बात जो है इसमें जो मैं कह रहा था, इस पे रेगुलेटरी पावर सब जो ख़त्म कर दिया, उसके साथ साथ और एक चीज़ किया है जो किसी ने अभी तक उस पर नज़र नहीं डाला है, यूएसओ फंड एक होता है।
हम्म। बिल्कुल।
यूएसओ फंड इसलिए दिया जाता है, लोग पाँच परसेंट हमारे जो बिल होता है उसमें यूएसओ फंड में जाता है, तो वो पाँच परसेंट काफ़ी काफ़ी पैसा है।
हम्म।
आज की तारीख पे वो एक लाख दस हज़ार करोड़ तक जमा हुआ था, तो पचास से पचपन हज़ार रुपया तो करोड़ रुपया तो लिया गया है, सरकार दूसरे कामों में लगा दिया जो कि यूएसओ फंड से कोई ताल्लुक नहीं रखता है।
हम्म।
एक तो ये है। दूसरी बात है कि पचास पचपन हज़ार करोड़ अभी जो पड़ा हुआ है, लगता है सरकार इसको दूसरा कामों में लगाना चाहती है, टेलीकॉम के काम में नहीं, क्योंकि भारत नेट का एक पैसा, बहुत बड़ा पैसा इस पे लगा था।
हम्म।
तो ये इस बिल में लिखा गया है कि और भी डेवलपमेंट फलाना धमाका और भी किया गया है, इसका सरकार इसके लिए खर्च खर्च कर सकती है।
हम्म।
तो एक इनडायरेक्ट टैक्स जो है लगता है उसको सरकार टेलीकॉम के नाम पे अपने ख़जाना में डालना चाहते हैं। इसीलिए यूएसओ फंड टेलीकॉम यूज़र्स के लिए नहीं होगा, टेलीकॉम का डेवलपमेंट जो होना चाहिए उसके लिए नहीं होगा, बल्कि दूसरे खर्च, क्योंकि डेफिसिट बढ़ रहा है सरकार का, उनको और चीज़ें करना है, लगता है कि उस तरफ पे फंड डाइवर्ट करने का एक लीगल स्ट्रक्चर बना रहे हैं कि अभी भी उसको वापस देने की बात है, इस्तेमाल कर रही है सरकार, पर उसको यूएसओ फंड में वापस करना है, लगता है सरकार के जनरल बजट में घुसाने की कोशिश है।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। हम्म। Surveillance, MONOPOLY, बहुत कुछ आपने बताया। एक अंतिम सवाल, क्योंकि आपने इसमें प्रभावी तरह से हस्तक्षेप किया है, आपको क्या लगता है इसको रेगुलेट करने के लिए कहां-कहां पे महत्वपूर्ण बिंदु और कैसे कैसा एक तरह का बिल होना चाहिए आपके खिलाफ?
पहले तो बात है इस बिल को तो वापस लेना चाहिए, इसका कोई मकसद नहीं है अभी इस इस तरह के जो किया है।
बिल्कुल। हम्म।
पूरी इस तरह के चीज़ों को करने के पहले एक आम जो चर्चा होनी चाहिए आम लोगों के साथ बातचीत, ये इस पे नहीं है।
बिल्कुल।
जो कहते हैं एक जितने लोग इसमें शिरकत करते, स्टेक होल्डर है, शिरकत करते हैं, इस, इनके साथ बातचीत होना चाहिए, क्या होना चाहिए, ढांचा क्या होना चाहिए।
हाँ, स्टेक होल्डर। हम्म
1886 का एक्ट तो ठीक है, आप कह सकते हैं बहुत पुराना है, पर इसके बाद भी जो चीज़ें आए हैं उसको इसके इसको तो एक हिसाब से उसको नकार दिया जा रहा है इस एक्ट के ज़रिए।
हम्म
तो एक तो है कैसे एक्ट होना चाहिए, इसके बारे में बातचीत होनी चाहिए, और टीआरएआई की पोजीशन जो है इस तरह से कमज़ोर नहीं करना चाहिए। दूसरी बात है कि अगर आप देखें तो Privacy का अहमियत पहले जो बिल लाकर उसको एक स्वरूप तो दे, इसके बाद आप टेलीकॉम बिल लाएं, पर इसको विड्रॉ करके एक टेलीकॉम बिल ला के इसके बाद आप Privacy करेंगे तो इसको जो कहते हैं putting the cart before the horse, तो ये एक इसमें से निकलता है।
हम्म बिल्कुल।
तीसरी बात, मकसद ये भी है कि जो निजी पूंजी इस वक्त टेलीकॉम में है उनको स्ट्रेंथन करना, और जो बड़े पूंजी हैं जो ऑलरेडी सर्विसेज देते हैं, चाहे अमेज़ॉन है चाहे नेटफ्लिक्स है वगैरह वगैरह, तो इनकी पोजीशन स्ट्रेंथन करेगी।
हम्म हम्म नेटफ्लिक्स है,
छोटे जो लोग की दु, दुकानदार है वो अपने मोहल्ले में कुछ करना चाहे उसको भी बोला जाएगा ओवर द टॉप सर्विस, आप जाके पहले टेलीकॉम एक ये करो, रजिस्ट्रेशन करो, और आपको जो कहते हैं लाइसेंस परमिट राज, वो लाइसेंस करनी पड़ेगी।
दुकानदार, हम्म रजिस्ट्रेशन, लाइसेंस, हम्म
तो हर चीज़ को लाइसेंस मतलब छोटा बिजनेस अब इस चीज़ में घुस ही नहीं पाएगा, सिर्फ बड़े पूंजी के लिए ये पूरा इलाका, जितने नए सर्विसेज है जिसकी सृजनशीलता हो सकती है, अब देख सकते हैं जितने आजकल बड़े-बड़े सर्विस प्रोवाइडर्स हैं वो छोटे से निकले हैं, वो संभावना ख़त्म कर दी जाएगी, ये सिर्फ बड़े पूंजी के लिए छोड़ा जाएगा।
हाँ, बहुत बहुत शुक्रिया। एक बहुत बहुत महत्वपूर्ण बात कही कि अगर सारी सूचनाएं सरकार के पास होंगी तो क्या होगा, राजनीति, अर्थ, समाज, आपकी जिंदगी सब कुछ प्रभावित हो जाएगी। शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया इतने सरल शब्दों में इतने जटिल विषय को बताने के लिए। अगर आपको हमारा कामकाज ठीक लगता है और लगता है कि हम जनवादी बात करते हैं तो बिल्कुल हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमें आर्थिक मदद दीजिए। हमारे वेबसाइट पर जाकर आप हमारी खबरों को पढ़ सकते हैं, हमारे फेसबुक पेज को लाइक कर सकते हैं, हमारे ट्विटर पेज को लाइक कर सकते हैं। शुक्रिया, आप देखते रहिए न्यूज़ क्लिक।